शुरुआत करते हैं सबसे पहले answer writing से। देखो, अब सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है कि क्या हमें पहले दिन से कोशिश करनी चाहिए उत्तर लिखने की, या फिर हमें कुछ तीन महीने, चार महीने, छः महीने रुकना चाहिए। अब इसमें दो अलग-अलग स्कूल्स आपको देखने को मिलेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि पहले दिन से लिखना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि आप कुछ महीनों के बाद भी लिख सकते हैं। मैं आपसे अपनी स्ट्रेटेजी शेयर करूंगा कि मैंने क्या किया, और फिर आप देखिएगा हो सकता है आपको वो स्ट्रेटेजी हेल्प करे और लगता है कि वो आपके काम के, तो आप उसे फॉलो कर सकते हैं। तो मैंने डे वन से लिखना शुरू किया। तब मुझे इस कहानी के बारे में नहीं पता था, इस एक्सपेरिमेंट के बारे में भी नहीं पता था, जो मुझे बाद में पता चला। हालांकि जो मेरी स्ट्रैटेजी थी वो सही रही। किस तरीके से, देखिए, एक कहानी है और इसके पीछे का एक एक्सपेरिमेंट भी है, मैं आपको दोनों बताता हूँ। तो यहाँ पर एक टीचर हुआ करते थे और इनके थे स्टूडेंट्स। तो इन्होंने अपने स्टूडेंट्स को दो अलग-अलग भागों में डिवाइड किया, ठीक है। ये फर्स्ट कैटेगरी और ये दूसरी श्रेणी में रखे गए। तो पहली श्रेणी और दूसरी श्रेणी के अंदर 10-10 स्टूडेंट्स को रखा गया और इनको कहा गया, ये जो मास्टर थे, ये जो टीचर थे, ये मटका बनाना सिखाते थे कि कैसे मटके को बनाना चाहिए। और इनको कहा कि एक काम करिए, 100 दिन का समय मैं आप लोगों को देता हूं, आप मुझे जितना अच्छा मटका बनाकर दे सकते हैं वो दीजिए, ठीक है। पहले ग्रुप ने क्या किया, पहले ग्रुप ने कहा कि हमें बहुत सोचना पड़ेगा, शोध करना पड़ेगा, बहुत प्लानिंग करनी पड़ेगी और उसके बाद जाके ही हम मटका बनाएंगे। तो इन्होंने 99 दिन जो थे वो पूरी प्लानिंग के अंदर लगाए और 100वें दिन में जाकर एक मटका बना दिया, क्योंकि इनको लगा कि पूरी प्लानिंग करने के बाद अगर बना रहे हैं तो सब कुछ अच्छा ही बनेगा। दूसरी तरफ जो दूसरा ग्रुप था, इन्होंने कहा कि हम कुछ घंटे प्लानिंग करेंगे और फिर मटके बनाएंगे। तो पहले दिन क्या हुआ, पहले दिन इन्होंने कुछ मटके बनाए, कुछ मटके अच्छे बने लेकिन ज़्यादातर खराब बने, ठीक है। लेकिन ये जो खराब बने, इन्होंने सीखा इनसे कि कैसे अगले दिन हम बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। दूसरे दिन इन्होंने मटके बनाए, कुछ ठीक-ठाक बने लेकिन कुछ खराब बने। ऐसे चलते चलते इन्होंने हर दिन मटके बनाना शुरू किया और जब दिन बीतते गए ये अपने फेलियर से, जहां जहां पर ये गलती कर रहे थे उससे ये सीखते चले गए। और 100वें दिन में इन्होंने कुछ मटके बनाए जो कि बहुत ही बेहतरीन थे, कुछ कहीं ना कहीं एवरेज थे और आप कह सकते हैं कि कुछ खास नहीं थे, ठीक है। इस तरीके के मटके बनाए और वहां पर भी फाइनली एक दिन में, लास्ट डे, 100वें दिन में एक मटका बनाया। तो क्या लगता है आपको, जब हम इन दोनों श्रेणियों को आपस में इनकी तुलना करते हैं, कहां पर फाइनली, मतलब आखिर में जाकर जो मटका बना होगा वो अच्छा होगा? क्या दूसरे ग्रुप में ऐसा अच्छा मटका मिलेगा या पहले ग्रुप में मिलेगा? ये पाया गया कि इस ग्रुप के अंदर, दूसरे ग्रुप के अंदर जो एवरेज स्तर के मटके थे, औसतन स्तर के जो मटके थे, वो भी इस एक मटके से अच्छा थे, ठीक है। वहां पर एक मटका बना और वो बिल्कुल एक औसतन स्तर का बनाया गया, और यहां पर जो औसतन स्तर के जो मटके थे वो उसके स्तर से काफी बेहतर थे और इनके पास तो काफी अच्छे मटके भी बने हुए थे, ठीक है। तो इससे क्या समझ में आया, इस एक्सपेरिमेंट से क्या समझ में आया और इस कहानी से क्या समझ में आया आ, कि अगर आप पहले दिन से लिखना शुरू करते हैं तो क्या होगा, जब तक आपके 3 महीने होंगे ठीक है, या फिर आपके छः महीने हो जाते हैं, तब तक आप इतने अच्छे मटके बना रहे होंगे, मतलब आप इतना अच्छा आंसर लिख रहे होंगे, इतना अच्छा आपका उत्तर होगा कि जो व्यक्ति तीन महीने छह महीने के बाद अभी सिर्फ शुरुआत कर रहा है वो आपके आसपास भी नहीं होगा आपकी तुलना में, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसी चीज़ को फॉलो किया, इसी चीज़ को प्रैक्टिस किया। हालांकि मुझे इस एक्सपेरिमेंट के बारे में पहले नहीं पता था, इसके बारे में मुझे शायद कुछ एक डेढ़ साल पहले ही पता चला, लेकिन क्योंकि मैं पहले दिन से ही लिख रहा था, मुझे उत्तर देने में कहीं पर परेशानी नहीं हुई। मुख्य परीक्षा मुझे पहले से ही पता था कि ये तो मेरी हो जाएगी, Prelims के अंदर डर लगता था, तो मुख्य परीक्षा में पेपर रुका भी नहीं और पहले ही अटेम्प्ट के अंदर वहां पर परीक्षा में उत्तीर्ण भी हो गया। तो मैं आपको यही कहूंगा, वैसे आप चाहें तो देखो ये स्ट्रैटेजी भी फॉलो कर सकते हो, इसके लिए कोई मना नहीं कर रहा हूं, हो सकता है कुछ लोग इसी को यूज करते हो, लेकिन मैंने इस स्ट्रैटेजी को फॉलो किया और इसने मुझे काफी ज्यादा सहायता प्रदान करी। अब दूसरा प्रश्न आता है कि देखिए अगर हमारा पहला दिन है तो हम उत्तर कैसे लिखें, क्योंकि पहले दिन में तो हमें कुछ पता ही नहीं है। अब बात तो सही है, क्योंकि स्टूडेंट क्या कहेगा, स्टूडेंट तो यही कहेगा कि मेरे को कुछ आता नहीं है तो मैं कैसे उत्तर लिखूं। तो इसका भी एक उपाय है, वही चीज़ शेयर कर रहा हूं जो मैंने चीज़ यहाँ पर चीज़ें अपनाई। तो देखिए जैसे आज मान लीजिए आपका पहला दिन है, ये आपकी पहली क्लास है और ये आने वाला टॉपिक जो है, ये जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, ये आपका पहला टॉपिक है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला टॉपिक जो है जिसमें हम इजराइल और पैलेस्टाइन के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो क्या अगर मैं आपसे पूछूं पूरा टॉपिक पढ़ाने के बाद कि इजराइल के ऊपर आप पचास शब्दों में जो भी लिखना चाहते हैं लिखिए, ठीक है, या पैलेस्टाइन के ऊपर, फिलिस्तीन के ऊपर पचास शब्दों में या चार पांच पॉइंट्स के अंदर आप कुछ मुख्य बिंदु लिखना चाहते हैं तो लिखिए, तो मेरे ख्याल से आप लिख पाएंगे। करना भी यही है कि शुरुआत हमें UPSC स्तर के क्वेश्चंस जो हैं, प्रश्न जो है, उससे नहीं करनी है। शुरुआत हमें करनी है बिल्कुल आसान आसान जो प्रश्न होते हैं। मैंने इजराइल लिखा, यहाँ पे प्रश्न चिन्ह लगा दिया कि मेरे को इजराइल के ऊपर क्या मैं पचास शब्द लिख सकता हूँ कि नहीं, फिलिस्तीन के ऊपर पचास शब्द लिख सकता हूँ कि नहीं, इजराइल के ऊपर क्या मैं तीन या चार मुख्य बिंदुओं पे प्रकाश डाल सकता हूँ या नहीं। इस तरीके से आपको लिखना है। आपने एक घंटे में पूरा टॉपिक पढ़ा, समझा, मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया, उसके बाद क्या आप तीन या चार पॉइंट्स लिख सकते हैं कि नहीं, ये हमें समझना है, ठीक है। ये सबसे आसान स्तर है जब हम answer writing करते हैं, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा स्तर होता है वो थोड़ा सा आप कह सकते हैं कठिन होता है, क्योंकि धीरे धीरे हमें कठिनाई की तरफ जाना है और धीरे धीरे हमें UPSC स्तर तक पहुंचना है। दूसरा स्तर होगा आपका जहां पर हम ये कहें कि इजराइल और पैलेस्टाइन के संबंध आपस में कैसे हैं। पहला क्या था, जब आप इस तरीके के प्रश्नों के अंदर सफलता हासिल कर लेते हैं, आपको लगता है कि मैं इसे आसानी से लिख सकता हूं, मुझे कोई परेशानी नहीं होगी इस तरीके के प्रश्नों का उत्तर देने में। तो फिर दूसरा स्तर हमारा जो होगा वो होगा थोड़ा सा कठिन स्तर आप कह सकते हैं, जहां पर हम एक और टॉपिक को भी इंक्लूड करेंगे। पहले क्या था, सिर्फ इजराइल के बारे में था, अब है इजराइल, फिलिस्तीन, उन दोनों के संबंधों के बारे में आपको चार या पांच पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं कि पचास शब्दों के अंदर, सौ शब्दों के अंदर आपको उत्तर देने की कोशिश करनी है। तो यहां पर दूसरा जो प्रश्न हमारा है या फिर दूसरा स्तर हमारा जो है, जिसमें हम थोड़ा सा आप कह सकते हैं कॉलेज लेवल, जिस तरीके के जो प्रश्न होते थे कॉलेज लेवल के अंदर, उसकी बात यहां पे कर रहे हैं। जो कॉलेज स्तर के प्रश्न है उनकी बात हम यहां पर कर रहे हैं। तो यहां पर इजराइल और फिलिस्तीन दोनों के बीच के संबंधों के बारे में आपसे 50 शब्दों के अंदर उत्तर मांगा गया। जब आप इस तरीके के उत्तर लिखना शुरू करेंगे तो इसके अंदर भी आपका क्या होगा, कंफर्ट लेवल आ जाएगा। और यहाँ पर कंफर्ट लेवल जब आपका आ जाता है उसके बाद हम चलेंगे तीसरे स्तर के ऊपर, जो आपका है गोल्ड स्टैंडर्ड, या फिर कहा जाए कि जो UPSC का स्तर होता है वो आपका आ जाएगा, जिसमें पूछा जाएगा कि इसराइल फिलिस्तीन जो मुद्दे हैं दोनों के बीच में काफी समय से लंबित है, आप दोनों देशों के बीच में जो मनमुटाव चल रहा है, जो कठिनाइयां हमें देखने को मिल रही है, उसके अंदर क्या सोल्यूशन दोगे, उसका क्या हल होगा। क्योंकि UPSC एक सिविल सर्वेंट से, एक लोक सेवक से, या फिर एक पोटेंशियल आने वाले लोक सेवक से यही चाहता है कि क्या आप किसी समस्या का समाधान दे सकते हैं या नहीं, क्योंकि जब आप उस कुर्सी पे बैठेंगे रोज नित नए परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या आप उस तरीके के माइंडसेट के हैं कि आपका दिमाग उस तरीके से काम करता है कि जब भी कोई परेशानी आए तो आप उसका समाधान दे सके, ठीक है। तो यहां पर इसी वजह से तीसरा प्रश्न जो UPSC लेवल का है, UPSC के स्तर का है, यहां पर आपसे पूछा जाएगा कि ये तो परेशानी है हमारे सामने, पर इसका सॉल्यूशन क्या है, इसका हल क्या है, इसको, इसका समाधान क्या है। और अगर आप एक इसका उत्तर देना चाहते हैं तो फिर यहां पर कहीं ना कहीं जब आप, आप कह सकते हैं डेली बेसिस पे इस तरीके के उत्तर देते हैं तो फिर यहां पर भी आपकी महारत हो जाती है और आप इस तरीके के उत्तरों का उत्तर को आसानी से जो मुख्य परीक्षा उसके अंदर भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसके ऊपर कोई लेवल नहीं है। तो सबसे आसान क्या है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आपका बिल्कुल सिंपल, यहां पर क्वेश्चन है इसराइल, दूसरा प्रश्न इसराइल फिलिस्तीन के संबंधों के बारे में, तीसरा हल, परेशानी तो है पूरी दुनिया को पता है, उनको भी पता है, लेकिन हल क्या है, हल नहीं निकल पा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो उत्तर है वो लिख सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब बात आती है कि मान लो आपको लगा कि ये भी मेरे लिए प्रश्न जो है वो कठिन है, मैं पढ़ने के बाद भी एक घंटे का लेक्चर देखने के बाद, मतलब एक घंटा मैंने इस टॉपिक को समझा, उसके बाद भी मैं इसराइल के ऊपर कुछ नहीं लिख पा रहा हूँ, कोई बात नहीं। देखो अब होगा क्या, जब भी, और ये आपके साथ नहीं बहुत सारे लोगों के साथ होगा, अगर 100 लोग उत्तर लिखने की कोशिश करेंगे, आसान से आसान प्रश्न के अंदर भी 99% लोग नहीं लिख पाएंगे, ठीक है, या फिर मान लीजिए 100% लोग नहीं लिख पाएंगे, लेकिन 99% लोग उसमें क्या करेंगे, हार मान जाएंगे कि यार छोड़ो ना, अभी क्या करना है, Prelims तो पहले कर लें, या फिर वो कहेंगे 3 महीने के बाद लिखेंगे, अभी तो हमने इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया है, अभी तो हमने पढ़ना शुरू किया है, नेक्स्ट वीक से, अगले हफ्ते से हम लिखना शुरू करेंगे, अगले महीने से लिखना शुरू करेंगे। बट मैं एक बात आपको और बता देता हूँ, जो व्यक्ति अभी से अगले महीने पे डालेगा, 3 महीने पे डालेगा, वो Prelims से पहले नहीं करने वाला है। और फिर Prelims के समय में उसको लगेगा कि यार Prelims तो मेरा हो जाएगा, लेकिन मुख्य परीक्षा की तो जो answer writing है उसकी तो मैंने बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं करी है। तो यहाँ पे 1% लोग ही ऐसे होते हैं जो कि मुश्किल कामों को भी करते हैं और कहीं ना कहीं सफलता भी उन्हीं को मिलती है जब आप मुश्किल काम करते हैं। तो यहाँ पर जो व्यक्ति बिना डरे वो ये देखेगा कि यार ये करना जरूरी है और मुझे ये किसी ना किसी कीमत पे करना ही है, तो वो लिखना शुरू करेगा, चाहे वो कैसा भी उत्तर हो। क्योंकि यहाँ पर अभी हमारा ध्यान उत्तर जो है उसकी क्वालिटी पर नहीं होना चाहिए। क्वालिटी तो धीरे धीरे अपने आप इंप्रूव हो जाएगी कि उत्तर लिखना है कंसिस्टेंटली रोज लिखना है, उसके ऊपर हमारा ध्यान होना चाहिए। तो यहाँ पर आप चाहें तो अपने सामने अपने नोट्स को खोल सकते हैं, आप चाहें तो गूगल की सहायता ले सकते हैं, उसमें पढ़ लीजिए इसराइल के बारे में चार पांच चीजें, बंद कर दीजिए, फिर अपनी भाषा में अपनी तरीके से उसे लिखने की कोशिश करिए, ठीक है। अगर आप देख कर लिख रहे हैं तो उसका कोई फायदा नहीं है, अगर आप अपने नोट्स को देख कर खोल रहे हैं फिर देख देख के लिख रहे हैं, गूगल के सामने देख देख के लिख रहे हैं, कोई फायदा नहीं। लेकिन हाँ, एक बार आपने पढ़ लिया, उसके बाद आप अपनी भाषा में उसका उत्तर दे रहे हैं, अपने तरीके से उसे लिख रहे हैं, वही चीज़ मैं चाहता हूं कि आप करें, ठीक है। धीरे धीरे क्या होगा, आपका कंफर्ट लेवल आने लगेगा, क्योंकि देखिए जो चीज़ मुश्किल लगती है शुरू में मुश्किल लगती है, पर धीरे धीरे वो आसान हो जाती है। और वही स्तर हमें हासिल करना है जहां पर मुश्किल चीज़ हमें आसान लगे, बाकी लोगों को चाहे वो मुश्किल लगे, क्योंकि यही तो एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होगा। जब आंसर लिखने की कला आपको आ जाएगी, जब आपको पता है कि मैं किसी भी तरीके का उत्तर लिख सकता हूं, दूसरे लोगों के लिए वो चैलेंज होगा, उनके लिए वो चुनौती होगा और वो मुख्य परीक्षा के अंदर कहीं ना कहीं स्ट्रगल कर रहे होंगे, लेकिन आप आसानी से पूरे पेपर में सारे उत्तर आसानी से दे देंगे और इसी वजह से आपके जो अंक आएंगे और जो आपके कंपेटिटर्स, जो आपके कंपटीशन में लोग हैं, उनके जो अंक आएंगे उसमें काफ़ी बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोशिश यही करिएगा कि इस तरीके से आप उत्तर देने की कोशिश करें। इसके ऊपर सच में एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं जहां पर यह देखा गया कि जो लोग करना शुरू कर देते हैं धीरे धीरे वो अपने आप इंप्रूव होते जाते हैं, क्योंकि देखिए हमारा मस्तिष्क काम इस तरीके से करता है। आप देखिएगा पहली बार कोई काम करते हैं तो उतना अच्छे से नहीं होता, लेकिन धीरे धीरे जब हमारी एक्सपर्टीज उसके अंदर आ जाती है, हम एक महारत उसके अंदर हासिल कर लेते हैं, तो और भी अच्छे तरीके से वो चीज़ें करना शुरू करते हैं। और यहाँ पर भी वही चीज़ बताई जा रही है, ठीक है। खैर।